जैन बच्चों स्वागत है आप सभी का एक पर फिर से आपके शूर्ट गया और लाइनिंग पोडल पे तो आज का वीडियो क्लास UKC और क्लास 1 के लिए हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हिंदी विषय में स्वर और स्वर की मार्टा हैं चलिए शुरुवात करते हैं बिन बच्चों आज हम पढ़ेंगे स्वर और स्वर की मात्राएं स्वर हमने पढ़ा था स्वर किसे कहते हैं कितने होते हैं तो स्वर होते हैं कि मात्राइब कैसे हम स्वार को समझते हैं कैसे बोले जाते हैं और कैसे मात्राओं के साथ लिखे जाते हैं वो भी हम इस वीडियो में समझेंगे तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले स्वर से पहले हम स्वरों का उचारन करना सीख ले चलिए इसको हम बोलते हैं और आ ई इई पू उ री ए अरी पू आ यह सभी वर हैं तो चलिए इनकी मात्राइं देखते हैं अब मात्रा ऑ की औ की कोई मात्रा नहीं होती है आ की मात्रा है यह हर्सी की मात्रा है यह तिर्गी ए की मात्रा है यह हर्सी की मात्रा है यह तिर्ग की मात्रा है यह रई की मात्रा ऐसे होती है ए की मात्रा इस प्रकार की होती है अई की मात्रा ऐसे लिखी जाती है ओ की मात्रा इस प्रकार की होत रभिर, इन स्वरों को हम Пउन मूल रूप में कैसे हम सब्द में बनाते हैं तो देखी आ है तो यह सब्द बना अब स्वर ऑ है तो खैसे जोड़ा है अब जी सब्द बना आम किसे इन मूल रूप में उता रहा है आउर लिखे फिर हमने एक और अक्षर जोड़ा इसमें जो सब्द बना आम इसे इन यह जो ई है जो ए जे जैसे यहां है वैसे यहां पर हमने सिधा लिया है और इसे एक उसे उस बई उसे ओन हो गया ठी पर इसे रिन हो गया एसे एक ऐसे ऐसे वो से और तो यहां पर जो यह सबी स्वर लिखे थे इनको सीधा कर सीधा यहां पर हमने बिलकुल स्वर आप देख सकते हैं यही स्वर यहां पर अगरभाल में यहां यही स्वर आपको दिखाए देंगे जो सबी स्वर यहां पर है वही स्वर आपको आँ यहां पहला अक्षर स्वर का ही है और बाद में हम एक और दूसरा नया अक्षर जोड़के इसे सब्द के रूप में हमने लिखा है तो अब हम देखते हैं कि इन स्वरों की मात्राओं को कैसे हम सब्दों के साथ मिला कर लिख सकते हैं तो कैसे लिखे जाते हैं वह देखते हैं जैसे कि और की कोई मात्रा नहीं होती है तो फल में आटो ऐसे आही जाता है तो बिना मात्रा का फल होता है सब्सक्राइब अब देखिए हाँ तो हाँ का ये जो मात्रा है यहां पर बहुत के बाल लग गड़ी है इसकी मात्रा है आकी मात्रा है यहां पर पहले क्या होता यहां पर पहले होता अधार के बलप पर आख ही मात्रा लगने की चारण क्या वन गया यह बन गया बाल ठीकर वैसे मात्रा ना नगी क्या हो गया दिन वैसे ही बड़ी की मातरा इस परकार नकी सबैंद तो गई जब इसमिन बड़ी मात्रा लगी तो क्या हो? जीड हो गया है। तो वैसे यी ऐगने वादान से पहरे क्या था? पल ठाब। जब हमने या वादा के इसमिन लगा दी यह हो गयी पुल है। वैसे है ये वाले जो थी यह ज़स कि पष्भ लिखा हुआ था पर जब हमने लगाई दूध बन गया। अब हमने री की मात्र री की मात्र हमने इसमें गवर में लगाई में प्रकेम हो गा पहले ऐसे दिखा हुआ था शर में एक ही मातरा जब ये वाली मातरा इसके उपर जाके लग गई ऐसे और फिर पैर में देखिए पहले था पर में यह यह की मात्रा लगाई यह वाली मातर यह लगा, पिर हम ने ओकी मात्रा को लगाया इसमें, 13 में न्यों मातर लगी तो क्या हो गया चोड वैसे ही हमने आव की मातरा किस में लगाई दढ़ में दढ़ में आव की मातरा जब लगी तो हो गया जोड तो ऐसे मात्राओं को लगार्पे कि सब्दों की होती है इक सब्दों को कैसे लिखते हैं यह सब्दों की मात्राओं स्वर की मात्रा लगने के बार यह सब बनते हैं तो आसा करते हैं आपको यह समझ में आया होगा तो इस वीडियो को आपको पॉस करके रोक कर इसको पूरे को एक बार समझने के कोसिज करिए ठीक है एक इसको कैसे हमें बिलाया है अगर नहीं समझ में आता है तो इस वीडियो क हुआ तो इसमें आप लोग इस वीडियो में सीख चुके होंगे तो मिलते हैं आप अरहे वीडियो में एक नए विश्य के साब तब तक के लिए ऐसे पढ़ते रहिए सीखते रहिए धन्यवा